जय हिंद, सलाम, स्वागत सभी का। कुछ सूचनाओं के लिए, और सूचनाओं का संबंध आप लोगों का एक एंट्रेंस एग्जामिनेशन होने वाला है Azim Premji Foundation की तरफ से, उसको लेकर है, या कहें कि आपके सवाल हैं कुछ उसके जवाबों को लेकर है, या कहें कि आपके उलझन है उसके कुछ सुलझनों को लेकर है। वीडियो पूरा देखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जितनी समझ और जितना समय होगा आपके पास उतना ही वीडियो देखेंगे। मेरे कहने का या अपील करने का कोई फ़र्क ज़्यादा नहीं पड़ेगा आपको। स्कूल टीचर और रिसोर्स पर्सन के लिए आप लोगों ने आवेदन किया है। इक्कीस जुलाई इसकी लास्ट डेट थी और तीस जुलाई यानी कि लगभग बहत्तर घंटे के बाद आप लोगों की प्रवेश परीक्षा होनी है। उसी विषय में आपसे बातचीत करनी है। और जो आपका एक कॉमन सवाल था कि प्रवेश परीक्षा में किस प्रकार के सवाल जवाब हो सकते हैं, उसको लेकर आपसे बातचीत की जाए, तो उसी को लेकर ये वीडियो है। ये सारी जानकारी वेबसाइट पर मौजूद है। बस हो सकता है कि आप लोगों ने कोशिश की हो लेकिन मिल ना पाई हो ये जानकारी, या फिर Azim Premji Foundation का जो अपना यूट्यूब चैनल है उसको आपने ना देखा हो। वेबसाइट का लिंक और चैनल का लिंक मैं आपको दे दूंगा, समय मिले भविष्य में या वर्तमान में तो उसको देख सुन लीजिएगा, थोड़ी बहुत जानकारी आपको मिल जाएगी। अब आते हैं विषय पर। इस Azim Premji Foundation के जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन होते हैं और एप्लीकेशन फॉर्म भरने का जो प्रोसेस होता है और उसके बाद जो इंटरव्यू होते हैं, कॉल लेटर जो मिलता है लास्ट में, सारी प्रक्रिया को लेकर दस बारह वीडियो मौजूद है मेरे चैनल पर ऑलरेडी, उनको भी देखने की ज़रूरत नहीं है। आपको लगे तो देख लीजिएगा, लेकिन कुछ अपडेटेड चीज़ें आई हैं वो जानना ज़रूरी है। और एक कॉमन सवाल ये भी होगा आप लोगों के मन में कि सिलेबस क्या हो सकता है इसका, तो ये सारे सवाल जवाब के आपको मिल जाएंगे इस एक ही वीडियो में। अब करते हैं शुरुआत, दो मिनट हो गया, इंट्रोडक्शन खत्म हो चुका है। पहली बात, हिंदी और अंग्रेजी दोनों ही माध्यम में इसकी प्रवेश परीक्षा होती है। दूसरी बात, ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही प्रकार से इसकी प्रवेश परीक्षाएं ली जाती हैं। पिछले दो साल से देश दुनिया में और भारत में भी कोविड का प्रकोप था, तो लगभग पिछले दो साल में जो भी छः सात बार इसकी परीक्षाएं हुई हैं, सभी की सभी ऑनलाइन माध्यम से ली गई हैं। कुछ रेयर केस में कुछ परीक्षाओं के सेंटर ऑफलाइन भी रखे गए थे। तो आपकी परीक्षा ऑनलाइन होगी या ऑफलाइन होगी, इसकी जानकारी तो आपको मिल चुकी होगी, आपको ईमेल आया होगा, ठीक। यदि नहीं आया होगा तो आ जाएगा। एक और बात, यदि परीक्षा आपकी ऑनलाइन माध्यम से होनी है तो याद रखिएगा लैपटॉप या डेस्कटॉप आपके पास होना ज़रूरी है। और यदि आप डेस्कटॉप से एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आपके डेस्कटॉप का ऑडियो और वीडियो दोनों क्लियर होना चाहिए। लैपटॉप पे सुविधाएं होती हैं ऑडियो वीडियो को रिकॉर्ड करने की, डेस्कटॉप में अलग से इनबिल्ट करना पड़ता है। मोबाइल फ़ोन का यूज़ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि मोबाइल फ़ोन में अपने सवाल के जवाब को टाइप करने में आपको परेशानी ज़रूर होगी।
जब एग्ज़ाम आप ऑनलाइन माध्यम से दे रहे होंगे या दे रही होंगी तो उसमें एक विंडो की सेटिंग करनी पड़ती है, खासकर हिंदी के बच्चों को टाइपिंग की दिक्कत ना आए। तो उसके लिए ऑनलाइन माध्यम से यदि आपका एग्जामिनेशन होगा तो ईमेल पर आपको विंडो की सेटिंग कैसे करनी है, किस प्रकार करनी है, उसकी पी डी एफ फाइल आपको भेजी गई होंगी। नहीं भेजी गई होंगी तो आ जाएगी। और ये विंडो की फाइल की सेटिंग कैसे करते हैं उसको लेकर भी एक मैंने स्क्रीन रिकॉर्डेड वीडियो बनाया था, देखना होगा तो देख लीजिएगा, लिंक मैं नहीं दे पाऊंगा आपको, चैनल पर खोजना पड़ेगा। तो एग्ज़ाम आपको देना है। एग्ज़ाम देते वक्त कौन कौन सी सावधानियां बरतनी है आपको, यदि ऑनलाइन होता है, आपके माइक की, कैमरे की या उसकी लेफ़्ट राइट की, सेंटर बॉटम की क्या स्थिति होगी, क्या कंडीशन होगी, ये सारे मैंने point to point technical video बनाया है, उसको भी देखना हो तो देख लीजिएगा। नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी प्रवेश परीक्षाओं में, इसका ध्यान रखिएगा। और दो बातों को ध्यान से सुनिए तब आप समझ पाएंगे इसके सिलेबस को कि Azim Premji Foundation की जो टीचिंग आपको देनी है वो अन्य स्कूलों से बहुत अलग है, क्योंकि जब आपका इसमें सिलेक्शन हो जाता है तो बच्चों को कैसे पढ़ाना है और क्या पढ़ाना है ये विश्वविद्यालय, यूनिवर्सिटी यानी कि और स्कूल कॉलेज तय नहीं करते हैं, जो शिक्षक है वही तय करता है। तो अपने दिमाग को इस प्रकार खोल के चलिएगा कि आपको प्री प्राइमरी की एलिमेंट्री एजुकेशन से लेकर मिडिल क्लास के एजुकेशन से संबंधित और लॉजिकल एजुकेशन से संबंधित नाइन ट्वेल्थ के लेवल की आपको तैयारी करनी होगी। बहुत छोटे छोटे सिंपल इसके एरिया हैं जिसको आप थोड़ा सा तैयार कर लेंगे तो आपकी तैयारी हो जाएगी। और यदि आपकी स्टडी ओनली ग्रेजुएशन तक भी है तो भी आप एंट्रेंस को क्वालिफाई कर सकते हैं। बहुत बेसिक सवाल आते हैं। दूसरी बात, सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों ही प्रकार के सवाल आपसे पूछे जाएंगे, इस बात का ख्याल रखिएगा। लेकिन सवाल का एरिया क्या होगा उसको आप नोट डाउन कर लीजिए। पहले मैं स्कूल टीचर की बात कर लेता हूं, उसके बाद रिसोर्स पर्सन की बात करेंगे। स्कूल टीचर के लिए आपको सबसे पहली चीज चाइल्ड एजुकेशन, दूसरा उसके अंदर चाइल्ड साइकोलॉजी, एक और उसमें अंदर है अडल्ट एजुकेशन। ये तीन चीज को तैयार रखिएगा स्कूल टीचर के बच्चे। इसके साथ साथ न्यू एजुकेशन पॉलिसी का जो ड्राफ्ट आया है तो अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी में, उसको आप ज़रूर देख लेंगे। और ये मिलेगा आपको मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन यानी कि यू जी सी की मेन वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा। एन टी ए की वेबसाइट पर भी नोटिफिकेशन पड़ा होगा, सर्च करेंगे आपको मिल जाएगा। ये तो आपको मोटा मोटा पढ़ना है। तीसरी चीज़, स्कूल टीचर के लिए कुछ सवाल ऐसे होते हैं जो स्कूल के बच्चों को ही दिए जाते हैं। कुछ कंडीशन रखी जाएंगी आपके समक्ष, यानी कुछ सिचुएशन रखी जाएंगी, कुछ परिस्थितियां आपके सामने रखी जाएंगी एग्जाम में Question के माध्यम से, और उसके जवाब आपको इस तरीके से देने हैं। यदि आप किसी स्कूल के शिक्षक हैं किसी क्लास में, आप कैसे उस कंडीशन से टैकल करेंगे, हैंडल करेंगे, इस बात का भी ख्याल रखिएगा। कल्पना कीजिए हाइपोथेटिकल Question कोई आ जाए कि आप किसी ऐसे विद्यालय के शिक्षक हैं जो बहुत स्लम एरिया में है और आपको माइनॉरिटी वर्ग के बच्चों को पढ़ाना है, लेकिन आप एक ऐसे वर्ग के प्रतिनिधित्व वर्ग से आते हैं जो बहुसंख्यक है, तो आप उस कंडीशन में आपके अपने आप को मेंटली किस प्रकार रख कर उन बच्चों को टीच करेंगे, ये एक कंडीशन आपके सामने रख दी गई है। हो सकता है एक ऐसी सिचुएशन भी रख दी जाए कि आपको दूर दराज के ऐसे एरिया में भेज दिया जाए टीचर के टीचिंग के लिए जहां के विद्यालय के बच्चे थोड़े से एबनॉर्मल हो। एबनॉर्मल से मतलब हो सकता है विकलांग हो, हो सकता है डीफ एंड डम हो, या हो सकता है मानसिक रूप से साइकोलॉजिकल रूप से बहुत ज़्यादा परेशान बच्चे हो। उस कंडीशन में एज अ टीचर आप उन बच्चों को कैसे हैंडल करेंगे। सब्जेक्ट वाइज भी समझिए। मान लीजिए आप मैथमेटिक्स के के सब्जेक्ट के लिए अप्लाई किया है आपने, आप मैथमेटिक्स के टीचर होना चाहते हैं, तो आप मैथमेटिक्स का नॉलेज है बच्चों को किस प्रकार से प्री प्राइमरी या कह लीजिए वन टू फाइव क्लास के बच्चों को दे सकते हैं एज आ एलिमेंट्री एजुकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। और यदि आप हायर एजुकेशन के विद्यार्थी हैं और अप्लाई किया है आपने रिसोर्स पर्सन के लिए भी या हायर स्टडीज़ के लिए भी, कई टीचिंग के लिए फाइव सिक्स टू टेन के लिए, तो उस कंडीशन में बच्चों को मैथमेटिक्स सिखाने के टूल्स एंड टेक्निक्स क्या हो सकते हैं आपके, इस प्रकार के कंडीशनल क्वेश्चंस भी रखे जाते हैं एग्जामिनेशन में स्कूल टीचर के लिए। एक और बात कि आपने ग्रेजुएशन चाहे किसी भी सब्जेक्ट से किया हो या पीजी किया हो अपना या बीएड किया हो, आर्ट्स कॉमर्स साइंस, उससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि जो आपका सब्जेक्ट है जिससे आपने यूजी पीजी किया है, एकेडमिक क्वालिफिकेशन है, इससे संबंधित केवल दस से बीस परसेंट ही सवाल आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। इस बात का ख्याल रखिएगा। यदि आपने कभी सीटेट की परीक्षा दी हो या सीटेट का एग्जाम दिया हो, उसमें परीक्षाओं का जो लेवल होता है खासकर पेपर वन के लिए, उसकी तैयारी यदि आपकी अच्छे से है तो आप इस एग्जाम को पास कर लेंगे सेवेंटी परसेंट। थर्टी परसेंट कहाँ दिक्कत होगी उसको भी समझ लीजिए। अभी मैं केवल आपको स्कूल टीचर का बता रहा हूँ, रिसोर्स पर्सन की मैंने अभी बात नहीं की है, ध्यान रखिएगा, यानी कि स्कूल टीचर की, क्योंकि पहले एक पोस्ट आती थी टीचर एजुकेटर की, उसी टीचर एजुकेटर से थोड़ा सा ही अलग है रिसोर्स पर्सन, जो बात मैं आपसे बाद में करूँगा। स्कूल टीचर के बच्चे थोड़ा सा और चीज़ों को सिलेबस को देख लेंगे, खासकर सोशल वर्क को।
जिसे हम ए, समाज कार्य बोलते हैं, उसको देख लेंगे। जेंडर एजुकेशन को देख लेंगे आप लोग। जेंडर का मतलब मेल और फीमेल की बात नहीं हो रही है यहाँ पे, ये बहुत बड़ा डिस्कोर्स है जेंडर डिसेबिलिटी को लेकर या जेंडर इक्वलिटी को लेकर, इसको पढ़िएगा ज़रूर, पूछा जाएगा आपसे। थोड़ा सा आपसे वुमेन्स एम्पावरमेंट के बारे में सौ परसेंट पूछा जाएगा। एक और विषय है इसमें ह्यूमन राइट्स, थोड़ा सा उसको देखिएगा। और इस समय देश दुनिया का करंट टॉपिक है नेचर, एनवायरनमेंट, इकोसिस्टम, उसको ज़रूर देखिएगा परिस्थितिकी तंत्र को लेकर। अगर आप ये चाहो कि इसकी वेबसाइट पर या कोई पुरानी वेबसाइट हो जहाँ इसके पुराने क्वेश्चन पेपर मिल जाए आपको, तो खोजने से भी नहीं मिलेगा आपको। मेरे से ज़्यादा सर्च आपने करा नहीं होगा अभी तक पिछले ढाई सालों में, जितना मेरा अनुभव है, ठीक है। तो ये रिसोर्स पर्सन के बच्चे नहीं बल्कि स्कूल टीचर ने जिन्होंने अप्लाई किया इसको थोड़ा बहुत देख लेंगे। आप दूसरे पोर्शन पे रिसोर्स पर्सन के जिन्होंने अप्लाई किया है उनको क्या पढ़ना है और कैसे तैयारी करनी है। जो चीज़ें मैंने यहाँ बताई हैं उसमें से आप एलिमेंट्री एजुकेशन को छोड़ दीजिएगा, प्राइमरी एजुकेशन के पोर्शन को छोड़ दीजिएगा, बाकी सब कुछ आपको पढ़ना है। इसके अलावा भी कुछ और पढ़ना है आपको। पिछले अगले बहत्तर घंटे में आप क्या पढ़ सकते हैं ये तो आप लोग तय करेंगे, और पिछले एक महीने में क्या पढ़ा है ये आपने तय कर चुका होगा, कर चुके होंगे। अब आपको एक्स्ट्रा क्या पढ़ना है, आपको एक्स्ट्रा रिसर्च पढ़नी है, जिसको शोध बोलते हैं, अनुसंधान बोलते हैं। आपको एक्स्ट्रा इसमें एक विषय होता है सोशल वर्क के अंदर ही होता है सब पॉइंट, जिसको बोलते हैं फील्ड रिसर्च, यानी कि फील्ड पे जाके आपको शोध करना पड़ता है, किसी भी एरिया में जाना पड़ता है, कुछ समय तक रहना पड़ता है। यदि आप एजुकेशन के, स्टैटिस्टिक्स के, एजुकेशन के, मैथमेटिक्स के, पॉलिटिकल साइंस के, लिटरेचर के या साइंस एंड टेक्नोलॉजी के स्टूडेंट रहे होंगे या रही होंगी तो आप इस फील्ड रिसर्च से भलीभांति परिचित होंगे, मुझे समझाने की, बतलाने की, स्पष्ट करने की एक परसेंट भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। रिसोर्स पर्सन को एक चीज़ और अध्ययन करनी है। न्यू एजुकेशन पॉलिसी में न्यू एजुकेशन पॉलिसी में मिडिल क्लास और हायर क्लास के बच्चों को अलग से किसी विषय को समझाने के नए नए टूल्स एंड टेक्निक्स को डेवलप किया गया है। उसका एक पूरा प्रारूप, एक फॉर्मेट तैयार किया गया है। उसको आपको न्यू एजुकेशन पॉलिसी के ड्राफ्ट में देखना होगा, समझना होगा और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अप्लाई भी करना होगा। इस बात का भी ख्याल रखिएगा। एक और चीज़, रिसोर्स पर्सन के लिए आपने अप्लाई किया है तो रिसर्च में एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंस होती है, इसको बोलते हैं एनालिटिकल। यानी कि आप किसी भी स्कूल में यदि आप ऑब्जर्वेशन के लिए जाते हैं, निरीक्षण परीक्षण के लिए जाते हैं, वहां जाने के बाद विद्यार्थियों का, शिक्षकों का, विश्वविद्यालय प्रशासन का निरीक्षण आप किस टूल्स एंड टेक्निक्स से करेंगे, उसकी आपको थोड़ी बहुत समझ होनी चाहिए। और इसकी समझ विकसित होती है यदि आपने वर्तमान में या भूतकाल में बी एड, एमएड सीटेट पास किया है या इसकी तैयारी की है तो आपको ये अच्छे से मालूम होगा कि आप जब तीन महीने के या छः महीने के ट्रेनिंग पीरियड पे बीएड में स्कूल टीचिंग के लिए जाते हैं तो ऑब्जर्वेशन का उसमें एक बाकायदा पॉइंट्स होता है, आपको ऑब्जर्व करना पड़ता है स्कूल के कंडीशंस को। तो ये ऑब्जर्वेशन की क्षमता यदि आप में है तो स्कूल टीचर के एग्जाम में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। इससे संबंधित सवाल जवाब आपसे पूछे जाएंगे। एक और चीज़, बहुत से आयोग और बहुत सी योजनाएं बनी हैं शिक्षा को लेकर, चाहे माध्यमिक शिक्षा को लेकर हो, बाल सुधार को लेकर हो, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा आयोग हो, ठीक है ना, इसे हम रंग रमसा भी बोल देते हैं कभी कभार, या जो भी कमेटियां बनी हैं, चाहे सच्चर कमेटी हो, चाहे उसमें यशपाल कमेटी हो आपकी, चाहे उसमें new education policy nineteen eighty six हो, न्यू एजुकेशन पॉलिसी दो हज़ार बीस हो, ये जो नीतियाँ बनी हैं, आयोग बने हैं, पॉलिसियाँ बनी हैं शिक्षा में नए नए सुधार करने के लिए, परिवर्तन करने के लिए, बदलाव करने के लिए, इस प्रकार के सवाल जवाब भी स्कूल टीचर में कम, रिसोर्स पर्सन वाले बच्चों को ज़्यादा पूछे जाएंगे। स्कूल टीचर में भी हो सकते हैं लेकिन रिसोर्स पर्सन में ज़्यादा पूछे जाएंगे। और पॉलिसी नीति आयोग को लेकर इंटरव्यू में भी आपसे सवाल जवाब सौ परसेंट करे जाएंगे। ठीक है, इन बातों का ध्यान रखिएगा। पेपर यदि आपका आता है कंप्यूटर पे ही होगा, जो संभावनाएं लगभग तो यही लग रही है, और मुझे सौ परसेंट तो मैं नहीं कह सकता हूँ, अगर होगा तो ऑनलाइन ही होगा सबका, नहीं तो ऑफलाइन ऐसा नहीं कुछ का ऑनलाइन एक सेंटर अगर बनाया है तो सभी का ऑनलाइन भी होगा या ऑफलाइन भी होगा। यदि यदि एक बात ध्यान से उतर गई, यदि एग्ज़ाम आपका ऑनलाइन होगा तो किसी सेंटर पे जाने की आवश्यकता नहीं है, आप अपने घर से, अपने घर के रूम से, किसी साइबर कैफे से जाकर भी एग्ज़ाम को दे सकते हैं। ऐसा नहीं होता है कि जैसे कि मान लो अभी सी सेट की परीक्षाएं चल रही हैं या नीट की परीक्षाएं हैं, जी की परीक्षाएं होंगी, यूजीसी की परीक्षाएं होंगी, ऑनलाइन एग्जाम होते हैं सब कंप्यूटर पे, तो आपको एक सेंटर दिया जाता है, वहाँ कंप्यूटर मिलता है, वहाँ एग्जाम देते हैं। अजीम प्रेमजी वाले एग्जाम में ऐसा नहीं है, आपको किसी सेंटर पे जाने की आवश्यकता नहीं है। यदि एग्जाम आपका ऑनलाइन होगा, अपने घर से, लैपटॉप से, डेस्कटॉप से अपना एग्जाम दे सकते हैं। यदि आपके पास सुविधाएं नहीं है तो किसी भी साइबर कैफे में जाके, या अगर आपके पास आपके घर में किसी मित्र का, किसी फ्रेंड का है तो उसका भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, टूल्स एंड टेक्निक्स, थोड़े रूल्स वगैरह होते हैं वो मैंने आपको पहले बता दिए हैं, और कुछ वीडियो को आप लोग देख लीजिएगा। और यदि एग्ज़ाम आपका ऑफलाइन होता है, यदि एग्ज़ाम आपका ऑफलाइन होता है, कहीं आपको बुलाया जाता है, भेजा जाता है कि आपको यहाँ के पेपर देना है, जाइएगा ज़रूर, क्योंकि आने का भाड़ा और जाने का भाड़ा संस्थान आपको देगा, यानी कि पैसा आपको देगा, टी ए आपको देगा, ट्रैवलिंग अलाउंस जो होता है, ठीक है, अलाउंसेस, और सारी सुविधाएं भी संस्थान देगा, तो आपकी पॉकेट से एक पैसा भी खर्च नहीं होना है। यदि आप मैरिड हैं और अगर आपके बच्चे हो चुके हैं तो भी मत घबराइए, आप अपने बच्चों को साथ लेकर जाइए। यदि बहुत छोटे हैं, छः महीने के हैं, एक साल के हैं, डेढ़ साल के हैं, उनकी व्यवस्था भी एग्ज़ाम देने से लेकर आने तक के बीच में दो तीन दिन का जो भी समय लगेगा उसकी व्यवस्था भी संस्थान करके आपको देता है। तो इसके मामले में बहुत अच्छा संस्थान है, क्योंकि है ये अजीम का तो नाम सुना होगा आपने, अजीम अजीम प्रेम जी का कितना बड़ा दान करते हैं हिंदुस्तान नहीं दुनिया में, तो उनकी संस्था है, सोशल वर्क के फील्ड में ही काम करती है। और सोशल वर्क से याद आया, कि हम सबके मन में एक थॉट रहता है, हो सकता है आपके मन में भी हो, मेरे मन में भी होता है, सभी के मन में होता है कि हम सोसाइटी में कुछ करें बच्चों के लिए, एजुकेशन की फील्ड में, स्लम की फील्ड में, कि हम भी कह सकें कि हमने पढ़ाई के अलावा कुछ अतिरिक्त काम किया है। कुछ हमें कमियां दिखती हैं, कुछ नेगेटिविटी दिखती है, कुछ बुराइयां दिखती हैं, लेकिन हम कुछ कर नहीं पाते हैं क्योंकि असमर्थ होते हैं या अकेले होते हैं या आर्थिक कंडीशन ठीक नहीं होती है। यदि ऐसी सोच है ना आपकी, तो आप इस एग्ज़ाम को पास कर लेंगे, क्योंकि ऐसे सवाल भी आपके सामने रखे जाएंगे, ऐसी सिचुएशन, ऐसी कंडीशन, ऐसी परिस्थितियां आपके सामने रखी जाएंगी जो कि काल्पनिक यानी कि हाइपोथेटिकल हो सकती है और आपको वह एक यूटोपिया भी लग सकती है। उस कंडीशन से आप कैसे निकलेंगे और अपने आप को वहां रखकर कैसे जवाब देंगे, इसकी भी तैयारी करिएगा। और ये ऐसे सवाल पता है कहाँ रखे जाते हैं? ह्यूमन राइट्स में, सोशल वर्क में, एजुकेशन में, साइकोलॉजी में, और एक होता है चाइल्ड साइकोलॉजी में। इसलिए मैंने कहा कि चाइल्ड साइकोलॉजी और साइकोलॉजी को तो ज़रूर पढ़िएगा आप लोग एजुकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, चाहे स्कूल टीचर के लिए अप्लाई किया हो या रिसोर्स पर्सन के लिए अप्लाई किया हो। जो भी जानकारी थोड़ी बहुत वेबसाइट पे थी, मेरे अनुभव थे, पूर्व के कुछ बच्चों के इंटरव्यू देखे थे, कुछ चैनलों पर वीडियो देखे थे, इस संस्थान के संदर्भ में आपको मैंने बताने का प्रयास किया। और जो भी बताया है मैंने आपको इन पंद्रह सोलह मिनटों में केवल दस परसेंट ही आपको बता पाया हूँ। और मैं फिर से कह रहा हूँ, पुराने वीडियोस को देखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि उससे फ़ायदा नहीं होगा और समय भी नहीं होगा आपको। जानकारियाँ तो बहुत हैं उसके अंदर, लेकिन आपको नई जानकारियाँ चाहिए, क्योंकि अगर आपने पुराने वीडियोस देख चुके होते ना तो आप ये सवाल ही नहीं करते कि Azim Premji Foundation के एंट्रेंस एग्जामिनेशन में कैसे सवाल पूछे जाते हैं, क्योंकि जिन्होंने वो वीडियो देखे होंगे वो ये सवाल करेगा नहीं। क्योंकि सबसे ज़्यादा, मैं ये नहीं कहता कि कि होंगे मेरे ही, लेकिन जब भी कभी सर्च करोगे Azim Premji Foundation के एग्ज़ाम पैटर्न को लेकर, एग्ज़ाम को लेकर, इंटरव्यूज़ को लेकर, पूरे प्रोसेस को लेकर, मेरे पाँच छः वीडियो आपको दिख जाएंगे, टॉप टेन में दिख जाएंगे। तो इसलिए कंटेंट मौजूद है, इसका ध्यान रखिएगा। और कोई क्वेश्चन पेपर नहीं होगा। पेपर हाँ, अगर आपको हिंदी में टाइप करना नहीं आता, क्योंकि इंग्लिश में हम टाइप करते हैं या रोमन में टाइप करते हैं, यदि हिंदी में टाइप करना नहीं आता तो घबराइएगा मत। उसी के लिए आपको अपने सिस्टम में, चाहे विंडो सेवन है, विंडो टेन है, विंडो इलेवन है या एक्स पी है, हिंदी टाइप करने की सेटिंग आपको भेजी जाती है विंडो में। उसको अप्लाई कीजिएगा, चेक करके देखिएगा। यूनिकोड सॉफ्टवेयर है तो अच्छी बात है, नहीं है तो डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिए उसको। और अगर ये भी सब नहीं हो पाता है तो रोमन इंग्लिश जैसे हम लिखते हैं ना, वैसे भी लिखिएगा, आपका सवाल और उसके जवाब को सही माना जाएगा और पेपर सबमिट हो जाएगा। ठीक है, तो इन बातों का ख्याल रखिएगा। और जिस भी देवी देवता को मानते हो, हम तो नहीं मानते हैं, उसको याद कीजिएगा, लेकिन हम तो मानते हैं अपने पुस्तक, पुस्तकालय, परिवार, प्रकृति, इन सभी की हम लोग इज्जत सम्मान करें और इन्हीं का आशीर्वाद लेकर परीक्षाएं देने जाएं अगले बहत्तर घंटे का जो आपकी होनी है। और एक और सवाल, ये सवाल भी मत कीजिएगा कि हमारा एडमिट कार्ड नहीं आया है।
एडमिट कार्ड कब आएगा, कैसे आएगा या नहीं आएगा, और किसी का आया है तो ये आप लोग कन्वर्सेशन खुद करिए या संस्थान से बात कीजिए, ईमेल करिए, फ़ोन करिए। और हर तीन महीने में इस संस्थान के फॉर्म निकलते हैं, इसका ध्यान रखिएगा। हर तीन से चार महीने में इस संस्थान के फॉर्म निकलते हैं, साल में तीन से चार बार निकलते हैं, इसका भी ध्यान रखिएगा। यदि आप इस बार असफल हो जाते हैं, अगली बार फिर से फॉर्म भरिएगा, फिर से तैयारी कीजिएगा, फिर से परीक्षाओं को उत्तीर्ण कीजिएगा। अपनी कमियों से सीखिए, ना कि गलतियां करके सीखिए। अपनी कमियों को पहचानिए, कमियों में सुधार कीजिए और वो कमी दोबारा से आपके अंदर ना आए इसका भी प्रयत्न कीजिए। चाइल्ड साइकोलॉजी का छोटा सा नियम मैंने आपको बताया है इन तीन चार वाक्यों में, और ऐसे इनडायरेक्ट कंडीशन के सवाल भी आपसे पूछे जाएंगे और पूछे गए हैं पूर्व में। बहुत बहुत धन्यवाद समय देने के लिए। अपने परिवार के सदस्यों को जो उम्र में मुझसे बड़े हों, अनुभव मुझसे ज़्यादा हो और आयु में यदि मुझसे छोटे हों, मेरा चरण वंदन सभी को कहिएगा। और आप सभी को इस छोटे बड़े भाई की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं, और आपने अपना समय दिया उसके लिए भी आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, शुभकामनाएं।